Thackeray का हिंदी के अलावा मराठी ट्रेलर भी लॉन्च हुआ। महज डेढ़ मिनट के इस ट्रेलर को देखकर कहा जा सकता है कि फिल्म देखने की उत्सुकता दर्शकों में और बढ़ गई है। इस फिल्म को sanjay raut ने लिखा है, जिसे आप पच्चीस जनवरी को पर्दे पर देख सकते हैं। लॉन्चिंग के मौके पर मौजूद इस फिल्म के Thackeray यानी nawazuddin siddiqui ने बताया कि आखिर ये फिल्म उनके दिल के बेहद करीब क्यों है।
पहली बार जब मैंने ये न्यूज़ सुनी और ये कि ये रोल मैं कर रहा हूँ और मुझे यकीन नहीं हुआ अपने अपने आप पे। फिर हम लोग नीचे गए जहाँ पे हम लोग बात कर रहे थे, तो उसके नीचे गए और मे, मेरी लाइफ का I think सबसे ग्रेट मोमेंट था वो। हम लोग तीन आ, साथ में थे, मैं, ब्रदर और मेरा आ, आ, अनूप। तो मेरी खुशी वो उनको मालूम होगा कि कितना खुश हुआ था मैं, और क्योंकि इसलिए खुशी हुई कि I think मेरे लिए सबसे चैलेंजिंग रोल था।
nawazuddin siddiqui की माने तो वो इस फिल्म को लेकर बहुत टेंस्ड थे और इसके साथ ही उन्होंने कुछ खास बातें भी मीडिया से शेयर की।
इमेजिन भी नहीं कर सकता था कि इतना इत, और जैसे जैसे टाइम आता गया कि मैं नर्वस होता गया क्योंकि मैं किस तरीके से कर पाऊँगा ये रोल, कैसे करूँगा। I think और वो सारी जो मेरी परेशानी जो मेरे साथ मिलके मुझे सपोर्ट किया वो अभिजीत ने, और फिल्म के दौरान भी जो हमारे डायरेक्टर साहब हैं उन्होंने बहुत ही ईज़ करते चले गए मुझे और एक कॉन्फिडेंस देते चले गए, जिसकी वजह से ये पॉसिबल हुआ। बहुत बड़ी बात है कि मुझ जैसे एक्टर को ये कैरेक्टर मिले, मेरी अपॉर्चुनिटी है।
ये Thackeray है,
लॉन्चिंग के मौके पर पहुंचे शिवसेना के सांसद sanjay raut ने क्या कहा, आप भी सुनिए।
ये Thackeray है। और Thackeray ने सबको, देखिए Thackeray, बाला साहब Thackeray जी ने बहुत लोगों को बैन किया था। आप भूल गए बाला साहब को क्या इतने जल्दी? देखिए, ये एक अच्छी फिल्म बनी है। उद्धव जी ने जिस प्रकार का फ्रीडम हम सभी को दिया था, उनका ब्लेसिंग हमेशा रहा, बाला साहब का भी रहा।
इस फिल्म में बॉलीवुड की दमदार अभिनेत्री amrita rao भी मुख्य भूमिका में हैं, जिन्होंने Thackeray की पत्नी का रोल प्ले किया है। अमृता इससे पहले भी कई फिल्मों में टफ रोल कर चुकी हैं। साल के शुरू में Thackeray की इस बायोपिक का टीजर आया और साल के आखिर में ट्रेलर। Thackeray महाराष्ट्र के लिए एक मिथ का नाम रहा है। माना यह भी जा रहा है कि बाला साहब Thackeray की बायोपिक शिवसेना का अगले आम चुनाव के लिए तैयार किया गया ब्रह्मास्त्र है। Thackeray के ट्रेलर से एक बात तो आसानी से समझी जा सकती है कि वो शिवसेना का राष्ट्रीय स्तर पर अपनी जमीन मजबूत करने का इरादा है। फिल्म की कास्टिंग किसी बायोपिक के लिए कितना मायने रखती है, ये Thackeray के रोल में nawazuddin siddiqui को देखकर पता चलता है। ट्रेलर में वो छाए हुए हैं।
एक उत्तर भारतीय का महाराष्ट्र के सबसे शक्तिशाली मराठी नेता के रूप में पर्दे पर आना रोमांचित करता है। रोमांचित ये भी करता है कि नवाजुद्दीन ने इस रोल के लिए अपने जीवन का एक बड़ा हिस्सा दिया है। Thackeray का अंगूठा और तर्जनी उंगली हमेशा एक खास अंदाज में मुड़ी रहती थी, कुछ ब्रश पकड़ते रहने के चलते और कुछ सिगार पकड़े रहने के चलते। नवाजुद्दीन ने Thackeray की छोटी से छोटी आदत पकड़ी है और अपने किरदार के लिए उनका यही समर्पण Thackeray के ट्रेलर की जीत है।
क्योंकि डे वन से बाला बाला साहेब Thackeray ये पूरे देश
Video desk, Amar Ujala dot com.
और जो।